हिंदू धर्म में धार्मिक कार्यों में मोली क्यों बानते हैं क्या आपने कभी सोचा है यदि नहीं तो आज हम आपको मोली को बानने के कारण और लाग बताने वाले हैं मौली बांदना जिसे रक्षा सुत्र भी कहते हैं हर धार्मिक कारे या पूजा के अरंब में तिलक के साथ यह अनिवारे माना जाता है इस प्रथा का धार्मिक और विज्ञानिक दोनों ही महतु है बात करे धार्मिक महत्व की तो जब भी मोली बांदी जाती है तब ज्यानी पंडित मंत्र का उच्चारन करते है उस मंत्र का आश्य है कि दानवों के महा बली राजा बली जिसे बांदे गए थे उसी से तुम्हे बांदे आओ हे रक्षे तुम चलाएमान ना हो शास्त्रों के अनुसार यह रक्षा सूत्र बांदने की परंपरा महान दानवीर महाराजा बली के समय से चली आ रही है बगवान वामन ने उनकी रक्षा के लिए उनके हाथ पर यह रक्षा सूत्र बांदा था इसी तरह इस प्रथा को इंदराणी शची ने देवराज इंडर की दाएंगुजा पर रक्षा सूत्र के रूप में मौली बांध कर वृतासूर से युद्ध करने के लिए विदा किया था इस रक्षा सूत्र के प्रभाव से इंडर विजय हुए मोली का बांधना शरीर में वात, पित और कफ का संतुलन बना रहता है और शरीर स्वस्त रहता है डाइबटीज, ब्लड प्रेशर, लकवा और हार्ट अटेक जैसे रोगों में मोली बांधना लाबकारी होता है इसके साथ ही यदि यजमान के मोली बंदी हुई हो तो वो किसी अनुष्ठान में पूजा कर रहा हो तो सूतक का दोश लगने पर भी यह रक्षा सूत्र उस अनुष्ठान में बादा को टाल देता है नए वाहन नए समान विपार में कलम वही खाते तिजोरी पूजन समगरी आदी पर मोली बांधना शुभता और लाबका परतीक माना जाता है विपार में अच्छे लाब के लिए वाहन की सुरक्षा के लिए मोली बांधी जाती है पुर्षों तता अविवाहित कन्याओं के दाइं कलाई में तता विवाहित महिलाओं के बाइं कलाई में मौली बांदी जाती है मौली बांदे समय हाथ में चावल रखे मुठी बांदना और साथ में दूसरा हाथ सिर पर रखे पूजा करते समय नमीन वस्त्रों के ना धारण की ये होने पर मोली हाथ में धारण अवश्य करनी चाहिए धारण के प्रती आस्ता रखें, मंगलवारे शनिवार को पुरानी मोली उतार कर नई मोली धारण करें संकट के समय भी रक्षा सूत्र हमारी रक्षा करते हैं तो दोस्तों ये थी हमारी आज की जानकारी, उमीद करते हैं आपको बहुत पसंद आई होगी ऐसी ही और जानकारी प्राप्त करने के लिए प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने सुजावा में कमेंट बॉक्स में बेजें, धन्यवाद